हेलो फ्रेंट्स मैं हूँ विशाल और कुछ टाइम पेले मैंने आप सभी को एक BLDC मोटर बना कर दिखाया था जिसको ड्रोन की मोटर भी बोला जाता है लेकिन भाई इस मोटर को चलाने के लिए में एक EAC की जरूत पड़ती है जिसे मार्केट से पर्चेस करोगे तो लगबा 40-45 रुपर में घर पर बनके तयार हो जाएगी और भाई इस EAC का फाइदा यह है कि इसके अंदर आपको सरू मोटर कंट्रोलर जो होता है उसकी जरूत नहीं पढ़ने वाली तो उसके भी आपके पैसे बच जाएंगे यहापर तो चालू करते हैं फटाफ़ वीडियो को औ आपकी कमेंट के उपर है तो यार भायू लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना तो चलिए भायू यह सी बनाना चालू करते हैं हमें सबसे पहले यहाप जीरो पीजी भी लेना होगा जो कि हमारा पूरा सर्कीट को इसी के उपर बनाने वाले हैं अब हमें मोस्वे हाफी ददा मेंगा मिलेगा अब यहापर हमारे जो तीन हीट सिंग लेनी होगी ताकि हमारा मॉस्वेट जो यहापर गरम ना हो तो यहापर हम हीट सिंग के इसके उपर रखेंगे और मोस्वेट को इसके उपर कस देंगे यहापर पानलेली मैंने तीरों moshfat के अंदर थीरों hit sign को लगा दिया है अब यहां पर zero PCB लेंगे और हमारे तीरों mosh58 को इस zero PCB के ऊपर यहां पर सैट कर देंगे आपको द्याँ रखना है कि हमारे जो hit sign एपस में touch नहीं होनी जाहिए वगेशना हमारे circuit काम नहीं करेंगा और यहां पर नीचे की साइड से हम सोल्डिंग कर देंगे सोल्डिंग करते से मैं आपको ध्यान रखना है कि यह जो 0 PCB है इसके उपर आपको जहां पर पॉइंट दियागा है वहाई सोल्डिंग करनी है दूसरी जगा आप करोगे तो यहां पर क्या है कि यह खराब हो जाएगा सर्किट काम नहीं करेगा अब आपको इसक्रीन पर यहां पर इसका डाइग्राम दिख रहा है इसको आप फोलो कर सकते हो इसका स्क्रीन शूट ले सकते हो या फिर वीडियो को डायरेक्ली सेव कर सकते हो इसके उपर हमारा पूरा काम करेगा आपको इसके अंदर पूरा एक्स्प्लेन कर रहा है अब यहां पर हमें क्या करना होगा सबसे पहले तीन डायोट लेने होंगे अब यहां पर जिसे मैंने डायग्राम में दिखा आप सभी को उसी टाप से यहां पर हमारे डायट्स और रेजिस्टर को हमें अब फिट कर देंगे तो भाईयो आपको यहां पर तोड़ा एक कॉम्प्लिकेटेट दिखेगा कि यार विशाल भाई आपने जीरो पीसी बें क्या कर दिया है मतलब गसर पसड़ हो गया सारा लेकिन यसा नहीं है आप जब इसको बनाओगे जब आप डायग्राम को देखकर इसको बनाओगे तो ज्यादा इसका कुछ हेवी डायग्राम नहीं है इसको घर बना सकते हो और यह वीडियो आपके कमेंट के उपर है मुझे बहुत सारी कमेंट्स आई इसके उपर मैं इस वीडियो को बना रहा हूं तो लाइक और शेयर ज़रू कर देना यार फानली गाईज आप यहां पर हम तो अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरू कर लेना क्योंकि बहुत सारे ऐसे बंदे होते हैं जो वीडियो को देखते हैं लाइक भी करते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो सब्सक्राइब जरू कर लेना यार भाईयो क्योंकि इससे आपका को पुरा काव पूरा एक मैदान करदो इसके अंदर जो डैग्रां के अंदर जो सर्किट के अंदर मिला हुआ है उसी लाइन को आपको मिला ना है ठीके पानरी घाएज О पूरी मेने कंप्लीट कर दिये इसके अंदर जिते भी कनेक्शन थे उसारे के सारे कर दिये हैं और धियान रखना है कि इसके अंदर बिल्कुल बारीकी से काम करना है आपको अब यहां पर हंडेट के एक पोटेंश्यों मिटर लूगा में यह आप किसी पूराने इस पीकर के अंदर से निकाल सकते हो या फिर आपको मार्केट पर 10 रुपय का मिल जाएगा पानल यहां पर इसको लगाने के बाद में हम सोल्डिंग कर देंगे पीछे की साइड में अब यहां पर मैं 1K का रिजिस्टर लूगा और इसको यहां पर डाइग्राम के अनूसार हमारे अधर पूरा पूरा कनेक्शन यहां पर ओचुका है अब एक कनेक्शन और करना होगा कि पोटेंश एमीटर के अंदर हमार जाएगा और यहां पर आप देखेगा इस पीछ वाली लाइन से लेकर यहां पर हमें देना होगा बीच में इसके लिए आपर मैंने कोपर का वायल जिसको मैंने jumper wire के रूप में यूज करूँगा में और इसको ऊपर के साइट में लगाकर नीचे से स्वोल्टिंग कर देंगे और यह जो है पूरा का पूरा सर्केट आपको जीरो पीसिबी का अंदर समझ में नहीं आएगा इसलिए मैंने यह पर पूरा डाइगराम बनाए आपके लिए अब यहाँ पर मैं तीन स्टाइप के यहाँ देख सकते हूं जंपर वायर ले रहा हूं यह यह आईडियों के अंदर इनके अंदर यूज किया जाते हैं आप डायक्ली वायर को भी कनेक्शन कर सकते हो अब यहाँ पर हमें यह करना होगा जो म हमारे बैटरी के नेगेटिव वाले पॉइंट पर जाएगा और यह पोटेंशियों मीटर के बीच वाले पॉइंट के अंदर लगाना है हमें और यह वाली जो यह सी में बना रहा हूं आपको दिख रहा हो काफी कॉपलिकेट है लेकिन आप सरकीट को अगर देखोगे मेरे वाले डाइग्राम को और उसके बाद में आप देखोगी कि इसको बनाने के लिए बेट होगे तो लगबाग 15 मिट के अंदर यह पूरी बूरी बनके तयार हो जाएगी अब यहाँ पर हमें मोटर को चलाना होगा इससे तो यहाँ पर आप देख तो मैंने BLDC मोटर बना रख धाल कर ठीए टिए कि यहाँ पर हमें वायरिन चेंज करने होगी क्योंकि हम ने कंदर टेल्टा वायर गिन्हकंक अंदर ती डाइगराम को देखोगे तो इसके अंदर बस एक वायर और एश्टर निकलेगा जो कि आपको सर्कुट देखकर आप समझ जाओगे पूरा तो फानल यहां पर मैंने इसकी चेंज कर दी वायरिंग और यहां पर आप देख से तो चार वायर निकल चुके तो तीन वायर तो हमारी जो EAC है उसके अंदर हम लगा देंगे इस टैप से तो फानल यहां पर देख सेको तो मैंने तीनों EAC के अंदर कंप्लेट लगा दिये हैं इसको अब यहां पर आप देख सेको तो मैं बार आउट की सप्लाई ले रहा हूँ के अंदर माइनष टेंपी जो है वामारी सिटे आंदर जाएगा जो कि हमने लिक्ट फायर क्वाइब लगाई था और प्लस वाल देख सेम ले वह मारी मोटर के अंदर युः जो इसट्रा में इसको चालू करेंगे तो यहां पर आप दिखस पेले में इसको तो यहां पर आप देख से काम कर लिए और इसके अंदर आपको आपको सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसका अंदर भी आपको काफी हाई स्पीड को चल रही है और हमारे पेसे अंदर रहरा पर bitches शेट हैं और दोनों कापेयर कर लगबग आपको एक ऐसे में पर बच चीछड है झाहिप आप तने, कि विने आपगान केंवेदा करते हैं, तब तेख़ोंगा प्रफजे देजिदा W तो देख़ोंगे अपिने, तेख़ोंगे बडियर को सबसाइमेर्ट के एक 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 हमादा में नहीं रगराओताँ प्रफजरा नहीं तेख़ोंगे अपिर लेड़ाउ कि इप गाइज आप सभी ने देखा कि हमारी एसी काफी अच्छे से काम करी है यहां पर बस हमें यहां पर जो मोटर का जाद यादा कि इस टाप्सिस का कनेक्शन होने वाला है और यह वाली वीडियो कैसी लेगी मुझे जरूर बताना और अच्छी लेगी तो लाइक कर देना शेयर कर देना और अगर आपको और कुछी टाइप की वीडियो चाहिए तो कमेंट कर जरूर बताना कि विचाल लाइब स्ञेबधे लाइब देना है और अगर यह वाले है सब्सक्राइब अरूर बाइब कर दो आपके लेगी मुझे जरूर बढ़ाएब आएब।